मिकबस 17 को लेकर राखी सावन्त ने दिया अपना ओपिनियन गाइस यांकिता की सास को कहना चाहती हूँ हस्बन वाइफ के बीचे में क्यों कबाब में हट्डी बन रही ही रहो अंकिता ही जितने वाली है अब तो बड़ी खुशी मनाओ कि हाई मेरी बहु मेरी बहु जीत गई मेरी बहु जीत गई बहु की जट करो तुमारी भी बेटी है तुमारी बहु की जट करो कि तुमारी बेटियों के भी जट होगे उनके ससुराल में एक्स हस्बिन आदिल खाल दुरानी के केस के बाद पहली बार सामने आई राखी सावन अंकिताल उखंडी को लेकर आखिर क्या है उनका कुछ कहना हेलो काईज मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया जैसपलो और आप देख रहे हैं टेली रिपोर्टर राखी सावन एक ऐसा नाम है जो बिग बॉस से हमेशाद जुड़ा रहता है सीजन कोई भी हो यहाँ पर महमान के तौर पर राखी सावन एंटेटेन्मेंट का तड़का लगाने जरूर आती है लेकिन बिग बॉस 17 के सदस्यों को यह मौका नहीं मिल पाया यहाँ पर इस वक्त अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफी ज़्यादा परिशान है नाकी सावन लेकिन वो अपने बिग बॉस के फैंस को एडिटेन करना और अपनी ओपिनिन देना बिलकुल नहीं भोलती है ऐसे में अंकीता लोखंडे की सासो मा को लेकर काफी ज़्यादा आजकल हंगामा हो रहा है सोशल मीडिया पर जिस तरह से बिग बॉस के घर के अंदर जाने के बाद अंकीता लोखंडे को खरीखोटी सनाई थी उनकी सास ने उसको लेकर काफी सारे सेलेप्स ने अपना point of view दिया और हिम्मत दी अंकिता लोखंडे को ऐसे में अपनी मराथी मुलगी को सपोर्ट करने आ गई है हमारी dancing queen राखी सावन उन्होंने कहा है कि इस बार का big boss हमारी मराथी मुलगी अंकिता ही जीतेगी अंकिता तुम मेरी बहुत अच्छी दोस्त हो इसके साथ ही उन्होंने अंकिता की सासू मा को भी एक message दिया है इस वीडियो के जरी और कहा है कि आप प्लीज शांत रहिए मैं आपके घर आई हूँ और आप से मिल भी चुकी हूँ तबा बहुत देवी जैसी थी अब आपको क्या हो गया है क्यों अपनी बहु का इस तरह से तिरसकार कर रही हो अगर बहु की इज़त करोगी तो तुम्हारी बेटी को भी दूसरे घर में बहु जैसी प्यारी इज़त मिलेगी तुम्हें अपनी बहु का सपोर्ट करना चाहिए अगर अभी यहीं अंकिता विक पॉस जीत जाएगी तब तो तुम यहीं कहोगी कि मेरी बहु जीत गई लेकिन यह प्यार बात में देने से अच्छा आप अभी दीजिए और प्लीज अपनी बहु को नेगेटिव दिखाना बंद कीजिए आपका बेटा है तो आपकी बहु भी उस घर में है और दोलों तरफ आपको बराबर प्यार बाटना है राकी सावन्त ने बहुत ही फणी तरीके से अपना वीडियो मैसेज अपने पांस को दिया है तो आप राकी सावन को देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेद है राकी को फ़न एलिमेंट आपको कैसा लगता है हमें अपनी राइक कोमेंट सेक्षिन के जरीए जरूर बताए और टेलिविशन और विद्वास 17 से जुड़ी हरे क्लिटिस्ट खबरों से चुड़े रहने के लिए टली रिपोर्टर को सब्सक्राइब करना ना भोले